हेलो बच्चों, नमस्ते। ये NCERT corner for life science का प्लेटफॉर्म है। तो आज के वीडियो सेशन के अंदर हम बेटा बात करने वाले हैं चैप्टर सिक्स दिया है इलेवेंथ एनसीईआरटी का, जिसका नेम है आपके सामने एनाटॉमी ऑफ flowering plants. तो flowering plants के दो चैप्टर्स दिए हुए हैं मोस्टली, एक तो मॉर्फोलॉजी ऑफ flowering plants है और दूसरा आपके सामने है यहाँ पे देखिए एनाटॉमी ऑफ flowering plants. तो मॉर्फोलॉजी के अंदर तो बेटा हम पढ़ते हैं स्ट्रक्चर, जो आउटर स्ट्रक्चर होता है ना उसके बारे में तो हम पढ़ेंगे मॉर्फोलॉजी, यानी कैसे इसके अंदर फ्लावर्स आएँगे, फ्लावर्स में क्या वेरिएशंस होंगे, सारी चीज़ें, पेटल्स कैसे हैं, इसके अंदर रूट्स कैसी हैं, तो बाहर से ये जो भी डिफरेंसेस हमें दिखाई देंगे वो तो हम पढ़ेंगे मॉर्फोलॉजी के अंदर। अब बाद में बात करते हैं एनाटॉमी के अंदर। तो एनाटॉमी होती क्या है? Study of internal structure of plant is called anatomy. तो इंटरनल स्ट्रक्चर की जो भी स्टडी होती है उसको हम बोलते हैं एनाटॉमी, यानी इसके अंदर टिश्यूज का अरेंजमेंट कैसे है, क्या क्या चेंजेस पाए जाएँगे टिश्यूज में, जैसे मोनोकोट में क्या चेंजेस हैं, डाइकोट में क्या चेंजेस हैं, और जहाँ पे इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इनमें अडाप्टेशंस पाए जाएँगे उनके अकॉर्डिंग प्लांट्स में क्या चेंजेस होते हैं, यानी जो हाइड्रोफाइट्स हैं उनमें क्या चेंजेस होंगे और जो जीरोफाइट्स हैं उनमें क्या चेंजेस होंगे, जो कॉनिफर्स हैं उनमें क्या चेंजेस होंगे। कॉनिफर्स यानी कॉनिफर्स का मीन्स तो मोस्टली जिम्नोस्पर्म से लिया जाता है, लेकिन जो प्लांट्स हैं, जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट आपको जो टुंड्रा एरियाज होते हैं ना जहाँ पे बर्फ बहुत ज़्यादा गिरती है, तो वहाँ पे भी एंजियोस्पर्मिक फ्लावर्स पाए, सॉरी प्लांट्स पाए जाते हैं। तो उसके बारे में भी इसमें कौन कौन से स्टडी की जाती है, टिश्यूज का अरेंजमेंट कैसे होता है और क्या क्या अडेप्टेशंस होते हैं। तो plant have cells as the basic unit. तो प्लांट के अंदर क्या होता है कि सेल होती है ना, सभी ऑर्गेनिज्म में आप किसी में भी ले लो, चाहे यूनिसेलुलर है चाहे मल्टी सेलुलर है, तो उसमें बेसिक यूनिट है ना बेटा वो हमेशा सेल ही होती है। अब सेल है ना वो एग्रीगेट होकर टिश्यूज में कन्वर्ट हो जाती हैं और उसके बाद में टिश्यूज है ना वो ऑर्गन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो देखिए जैसे हम एनिमल्स के अंदर ऑर्गन्स के बारे में पढ़ते हैं ना, जैसे ये इसका हैंड है, ये लिम्ब, ये इसका फोर लिम्ब है, ये इसका जैसे लीवर है, ये इसका हार्ट है, ये इसका पैनक्रियाज है। वैसे ऑर्गन्स का हम प्लांट्स में कैसे पढ़ते हैं कि जैसे उसकी लीव्स हो गई, उसका स्टेम हो गया और उसके रूट्स हो गए। तो मोस्टली थ्री ऑर्गन्स या फोर फ्लावर्स में भी ऐड कर सकते हैं आप, फ्लावर्स को भी इनमें ऐड किया जाता है। तो इसमें मोस्टली चार ही ऑर्गन के बारे में बात की जाती है। Different organs in a plant show differences in their internal structure. अब सारे जो भी ऑर्गन्स होते हैं ना प्लांट्स के, लीव्स होती हैं, स्टेम होती है, रूट, उनमें सभी में डिफरेंट ऑर्गन के अंदर डिफरेंसेज मिलेंगे आपको, सभी के अंदर इंटरनल स्ट्रक्चर के डिफरेंसेज मिलेंगे। Within angiosperms, the monocot and dicot are also seen to be anatomically different. Anatomically different, anatomy यानी इंटरनल स्ट्रक्चर का क्या सिचुएशन है और उसके बाद में जो मॉर्फोलॉजी है वो आउटर स्ट्रक्चर हो जाएगी प्लांट की। तो internal structure also show adaptation to diverse environment. हमने थोड़ी देर पहले बताया है डाइवर्स इन्वायरमेंट यानी बहुत तरह के जहाँ पे इन्वायरमेंट मिलेंगे आपको तो वहाँ पे चेंजेज मिलेंगे इंटरनल ऑर्गन के अंदर, प्लांट्स के अंदर। अब इसके बाद हम बात करते हैं टिश्यू सिस्टम की। तो टिश्यू सिस्टम बेटा होता क्या है, पहला पॉइंट है, दो पॉइंट्स पे मोस्टली बात की गई है। पहला तो है टिश्यू सिस्टम और इसके बाद में सेकंड है वो डाइकोट और मोनोकोट की मॉर्फ एनाटॉमी के अंदर चेंजेस दिए गए हैं। तो डाइकोट और मोना मोनोकोट प्लांट्स की डिटेल्ड स्टडी की गई है एनाटॉमी की, तो वो हम इसके अंदर पढ़ेंगे। तो टिश्यू सिस्टम है ये बेसिकली कितने टाइप का होता है। टिश्यू सिस्टम सबसे पहले क्या होता है कि टिश्यूज हम किसको बोलते हैं, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। तो टिश्यू होता क्या है कि ओरिजिनली हमेशा सिमिलर होता है, फंक्शनली सिमिलर भी हो सकता है और डिसिमिलर भी हो सकता है। यानी एक टिश्यू जब एक जब दो टिश्यूज होते हैं तो टिश्यूज के अंदर क्या होता है कि सेल्स का जो ओरिजिन होता है ना वो हमेशा सिमिलर ही मिलेगा, बट एक टिश्यू के अंदर सेल्स हैं वो डिफरेंट वर्क भी कर सकती हैं, सिमिलर वर्क भी कर सकती हैं तो डिफरेंट वर्क भी कर सकती हैं। ये आपको क्लियरली ध्यान रखना है। There structure and, और मैं बता दूं आपको प्लांट जो एनाटॉमी होती है ना, प्लांट एनाटॉमी, प्लांट एनाटॉमी इसके अंदर टिश्यू जो टर्म है ना बेटा वो किसने दी थी, एनग्रू नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने दी थी, एनग्रू नाम के। इनको फादर ऑफ प्लांट एनाटॉमी भी बोला जाता है। तो थ्री टाइप के टिश्यू सिस्टम होते हैं। एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम जो आउटर प्रोटेक्शन का वर्क करता है प्लांट्स के, उसको तो हम बोलेंगे एपिडर्मल। इसके बाद में the ground and fundamental tissue system, fundamental यानी जो बेसिक बॉडी बनाने का वर्क करेगा ना, ग्राउंड यानी बेसिक बॉडी बनाने का जो भी वर्क करेगा प्लांट के अंदर, तो उसको हम बोलेंगे ग्राउंड और फंडामेंटल टिश्यू। इसके बाद में आती है वैस्कुलर और कंडक्टिंग टिश्यू सिस्टम। तो वैस्कुलर और कंडक्टिंग टिश्यू सिस्टम के अंदर क्या करेंगे, जो भी मिनरल्स का, वाटर्स का, इसेंशियल प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स जितने भी होते हैं, फूड जो बन गया उस, उसका ट्रांसलोकेशन, तो कंडक्शन का जो भी वर्क करेगा टिश्यू उसको हम बोलेंगे वैस्कुलर या कंडक्टिंग टिश्यू। तो थ्री टाइप के हो गए बेटा आपके सामने, एपिडर्मल हो गया, ग्राउंड हो गया और वैस्कुलर हो गया। अब इसके बाद सबसे पहले बात की गई है एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम की। तो एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम होता है, ये क्या बनाता है, आउटर मोस्ट कवरिंग बनाता है प्लांट की, होल प्लांट की आउटर मोस्ट कवरिंग जो प्रोटेक्शन का वर्क करती है, उसके अंदर हम मोस्टली किसको पढ़ते हैं, एपिडर्मल टिश्यू को पढ़ते हैं। And comprises epidermal cells, stomata and the epidermal appendages, the trichomes and the hair. अब एपिडर्मल टिश्यू के पार्ट कौन कौन से आप यहाँ पे देखिए, एपिडर्मल सेल्स होंगी, पहले तो एपिडर्मल सेल होंगी, इसके बाद में स्टोमाटा होंगे, इसके बाद में एपिडर्मल अपेंडेजेस होंगे। अपेंडेजेस के अंदर दो पार्ट आएँगे आपके, पहला तो आ जाएगा बेटा जी ट्राइकोम आ जाएगा और दूसरा आ जाएगा हेयर आ जाएगा। The epidermis is the outer most layer of plant body. हम ये ये लाइन इस चैप्टर के अंदर पाँच बार पढ़ चुके हैं। अब इसके बाद आ रही है it is made up of elongated compactly arranged cells. Elongated compactly arranged cell पाई जाएँगी आपकी अब यहाँ पे, which form a continuous layer. यानी देखिए आप जैसे ये कोई भी प्लांट टिश्यू इसका एपिडर्मल सेल्स हैं, तो एपिडर्मल सेल्स का यहाँ पे बेटा देखो यहाँ पे ऐसे अरेंज्ड होती हैं, ये कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होती हैं ये सेल्स, इनके बीच में कोई जगह नहीं मिलेगी, इलोंगेटेड सेल्स होगी ये, ऐसे सिंगल लेयर्ड होती है, हमेशा सिंगल लेयर्ड होती है, एपिडर्मिस होती है ये। और ये रूट्स के अंदर तो क्या बना लेगी आपका, रूट हेयर बना लेगी, और ट्री के अंदर ये क्या बना लेगी, ट्राइकोम बना लेगी। ये तो हो गया रूट हेयर और ये हो गया ट्राइकोम। स्टेम के अंदर तो बना लेगी, स्टेम में तो ट्राइकोम बन जाएगा और रूट्स के अंदर आपका बन जाएगा root hair. Epidermal cells are parenchymatous with a small amount of cytoplasm lining the cell wall and a large vacuole. तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट इसके अंदर आपको रखना क्या कि एपिडर्मल जो सेल्स होती है ना हमेशा वो पेरेनकाइमेटस होती हैं। पेरेनकाइमेटस का मतलब क्या होगा कि ये फर्दरली डिवाइड होने का कैपेसिटी है वो रखती हैं, और इनके अंदर क्या मिलेगा आपको, स्मॉल अमाउंट में साइटोप्लाज्म मिलेगा, पेरीफ्री पे अरेंज्ड मिलेगा। पेरीफ्री पे अरेंज कैसे मिलेगा, जैसे ये एपिडर्मल सेल हो गई, यहाँ पे इसके बीच में ये लार्ज वैक्यूल हो गई यहाँ पे, और साइटोप्लाज्म है वो आपको बेटा जी यहाँ पे मिलेगा आपको, देखिए यहाँ पे पेरीफ्री पे अरेंज्ड मिलेगा, यहाँ पे वैक्यूल है वो लार्ज होगी। The outside of the epidermis is often covered with a waxy with a waxy thick layer called the cuticle. अब इसको एपिडर्मिस के बाहर आपको यहाँ पे वैक्सी लेयर मिलेगी जिसको आप क्या बोलोगे, क्यूटिकल बोलोगे, which prevents the loss of water. तो क्यूटिकल का वर्क क्या होता है, ये जो एक्स्ट्रा ट्रांसपीरेशन होता है ना, जहाँ पे जिसको हम प्लांट लीव्स से प्लांट का लॉस होता है, सॉरी वाटर का लॉस होता है लीव्स से, तो वो है ना कम करने का काम किसका होता है, क्यूटिकल का होता है। और क्यूटिकल किसके अंदर प्रेजेंट होगी, ये is absent in roots. देखिए सिंगल लाइन में दोनों क्वेश्चंस क्लियर कर दिए, यानी एब्सेंट किसमें होती है, रूट्स में होती है। अब बचा क्या, प्रेजेंट किसमें होगी, ये लीव्स में और स्टेम के अंदर प्रेजेंट होगी। अब ये स्टेम और लीव्स दोनों में प्रेजेंट होगी, स्टेम और लीव्स दोनों के अंदर क्यूटिकल प्रेजेंट होगी।
Stomata are structure present in the epidermis of leaves. तो स्टोमाटा कौन सी होती हैं कि एपिडर्मिस होती है ना, लीव्स की एपिडर्मिस उसमें प्रेजेंट होती हैं। Stomata regulate the process of transpiration and gaseous exchange. तो गैसियस एक्सचेंज का जो वर्क करेंगी और ट्रांसपीरेशन का, वो किसका वर्क होता है? स्टोमेटा का। स्टोमेटा किसमें प्रेजेंट होता है? लीव्स के अंदर, लीव्स की एपिडर्मल सेल्स में। Each stomata is composed of two bean shaped cells known as guard cells which enclose the stomatal pore. In grasses the guard cells are dumbbell shaped. The outer wall of guard cells away from the stomatal pore are thin and the inner wall towards the stomatal pore are highly thickened. The guard cell possesses chloroplast and regulate the opening and closing of stomata. तो इसमें देखिए क्लियरली आपको मैं बता दूं कि स्टोमाटा एपिडर्मल जो सेल्स होती है ना उनके अंदर प्रेजेंट होता है स्टोमाटा। इसका वर्क क्या होता है बेटा? इसका वर्क होता है ट्रांसपीरेशन और गैसियस एक्सचेंज का। इसके बाद में स्टोमाटा बना किससे होता है? तो two bean shaped, bean shaped, bean आपने देखा होगा, बीन किसको बोलते हैं? राजमा को। राजमा के शेप जैसी स्ट्रक्चर जो होती है ना, तो वो किसकी होती है? गार्ड सेल्स की। और ये किसको इनक्लोज करने का काम करती हैं? स्टोमेटल पोर को इनक्लोज करने का काम करती हैं। अब इसके बाद में ग्रासेस के अंदर गार्ड सेल्स कैसी होती है? डम्बल शेप। अब आप यहीं से देख लो, डाइकोट के अंदर कैसी होंगी? बीन शेप्ड होंगी। और डम्बल शेप किसमें होंगी? मोनोकोट के अंदर। The outer wall of guard cells away from the stomatal pore are thin and the inner wall of the stomatal pore are highly thickened. अब इसका मतलब क्या हो गया कि जो गार्ड सेल्स की जो वाल है वो स्टोमेटल पोर के जो नज़दीक होती है वो तो क्या होती है? मोटी होती है, और जो इससे दूर होती है, आउटर साइड में होती है, वो क्या होती है? थिन होती है। The guard, और इसके बाद में गार्ड सेल हैं वो क्लोरोप्लास्ट कॉन्टेनिंग होती हैं, रेगुलेट करती हैं ओपनिंग और closing of stomata. Sometimes a few epidermal cells in the vicinity of the guard cell become specialized in their shape and size are known as subsidiary cells. अब यहाँ पे आपको क्लियरली दिया हुआ है कि एपिडर्मल सेल्स के बाहर गा, जो गार्ड सेल्स पाई जाती हैं, सॉरी अंदर, तो गार्ड सेल्स हैं वो चेंज हो जाती हैं अपने शेप और साइज में। गार्ड सेल्स के, और कुछ गार्ड सेल्स हैं जो स्टोमेटल पोर के चारों तरफ प्रेजेंट होती है, तो उसमें दो तो स्टोमेटल पोर बना लेती हैं और कुछ में बाद में जो बच गई एसेसरी गार्ड सेल्स वो क्या हो जाएंगी? सब्सिडियरी सेल्स हो जाएंगी, सब्सिडियरी सेल्स हो जाएंगी। The stomatal aperture guard cell and the surrounding subsidiary cells are together called stomatal apparatus. तो स्टोमेटल अपर्चर किसको बोलोगे आप? तो इसको अपर्चर, इसको देखिए यहाँ पे आपको क्लियरली है ना डायग्राम के अंदर यहाँ पे दिया हुआ है। बीन शेप्ड किसमें है? यहाँ पे है, देखिए यहाँ पे, और डम्बल शेप ग्रासेज के अंदर, मोनोकोट प्लांट्स के अंदर। ये जो गार्ड सेल है इनकी जो इनर लेयर होती है वो हो जाती है थिक।
और ये हो गई थिन, आउटर साइड वाली हो गई यहाँ पे, ये हो गई थिन, आपको क्लियरली नज़र। ये बाहर वाली ही, ये भी गार्ड सेल्स ही हैं, बट इनका स्ट्रक्चर हो जाता है चेंज। अब ये तो स्टोमेटल अपर्चर हो गया, ये गार्ड सेल्स हो गई और ये हो गई सब्सिडियरी सेल। ये तीनों मिलके साथ में क्या बनाएंगी, स्टोमेटल अपरेटस बनाएंगी। The cells of epidermis bear a number of hairs. अब जो एपिडर्मिस की सेल्स होती है ना, ये है, इनके अंदर नंबर पाया जाता है हेयर्स का। The root hair are unicellular elongation of epidermal cell and help absorb water and mineral. अब रूट के अंदर तो जैसे ये, ये रूट्स की सेल्स हैं एपिडर्मल सेल्स, तो ये, ये सिंगल हेयर स्ट्रक्चर में चेंज हो जाएंगी, इसको बोलेंगे हम रूट हेयर। और रूट हेयर क्या होते हैं, हमेशा यूनिसेलुलर होते हैं और इनका वर्क क्या होता है, वाटर और मिनरल्स को सोइल से अब्जॉर्ब करने का। अब इसके बाद में जो स्टेम की एपिडर्मल हेयर होते हैं उनको हम क्या बोलेंगे, ट्राइकोम्स बोलेंगे। और ट्राइम, ट्राइकोम्स जो होते हैं बेटा, उनका ये सूट सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं, मोस्टली सूट सिस्टम के अंदर मल्टी सेलुलर होते हैं। सूट सिस्टम के अंदर यानी स्टेम के ऊपर मोस्टली ये क्या होंगे, मल्टी सेलुलर होंगे। दे मे बी ब्रांच्ड और अनब्रांच्ड एंड सॉफ्ट और स्टिफ, यानी ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अनब्रांच्ड भी हो सकते हैं, सॉफ्ट भी हो सकते हैं और स्टिफ यानी हार्ड भी हो सकते हैं। दे मे एवन बी सिक्रेटरी, तो जो भी प्लांट सिक्रेटरी होते हैं ना, जैसे जिनमें कुछ प्लांट्स में एल्केलॉइड्स वगैरह, टेनिन्स वगैरह ये निकलते हैं, केमिकल जो भी सिक्रेट करते हैं, तो वो किसके, किसके द्वारा करते हैं, वो ट्राइकोम्स के द्वारा करते हैं। The trichomes help in preventing water loss due to transpiration. अब ट्राइकोम का मोस्टली वर्क क्या होता है बेटा, ये वाटर लॉस को प्रिवेंट करने का काम करता है ट्रांसपीरेशन में, यानी स्टेम के अंदर वाटर लॉस का प्रिवेंशन कौन करता है, ट्राइकोम करते हैं। और लीव्स के अंदर वाटर लॉस का प्रिवेंशन कौन करता है, क्यूटिकल करती है। दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। अब इसके बाद में आ गया ग्राउंड टिश्यू सिस्टम। अब ग्राउंड टिश्यू के अंदर हम देखते हैं epidermis and vascular bundle constitute the ground. All tissues expect except epidermis and vascular bundle constitute the ground tissue. तो वैस्कुलर बंडल और एपिडर्मिस को छोड़ के जो भी सारा टिश्यू प्रेजेंट होता है प्लांट के अंदर उसको हम क्या बोलते हैं, ग्राउंड टिश्यू। यानी एपिडर्मिस और वैस्कुलर बंडल दोनों को तो हम माइनस कर देंगे, बचा हुआ जो होगा उसको हम बोलेंगे ground tissue. It consist simple tissue such as parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. तो इसके अंदर आपको मोस्टली क्या मिलेंगे, कौन कौन से टिश्यूज मिलेंगे, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma.
Parenchymatous cells are usually present in cortex, pericycle, pith and medullary rays in the primary stem and roots. तो पेरेनकाइमेटस सेल्स है ना, वो आप सीधे से मतलब यही है कि जो भी फर्दरली प्लांट की ग्रोथ का, ग्रोथ में वर्क करेंगे ना, जो भी एरियाज वहाँ पे सभी में प्रेजेंट होंगी, यानी जो भी आगे सेल्स फर्दरली डिवाइड डिवाइड होंगी तो वहाँ पे जो भी लोकेशन है प्लांट की वहाँ पे सभी में पेरेनकाइमेटस सेल्स प्रेजेंट होंगी। तो ये कहाँ पे होंगी? मोस्टली कोर्टेक्स के अंदर, पेरिसाइकल में, पिथ में और मेडुलरी रेज के अंदर, और प्राइमरी स्टेम और जो रूट होते हैं ना उनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। प्राइमरी स्टेम और रूट्स के अंदर प्राइमरी टिश्यू प्रेजेंट होगा, और प्राइमरी टिश्यू कौन सा होता है? पेरेनकाइमेटस टिश्यू। ग्राउंड टिश्यू कौन सा होगा? Parenchymatous tissue. In leaves the ground tissue consist of thin walled chloroplast containing cell is called mesophyll. तो लीव्स के अंदर इस ग्राउंड टिश्यू को क्या बोलोगे आप? मीजोफिल बोलोगे। और मीजोफिल का कौन सी सेल्स होती हैं जो क्लोरोप्लास्ट मिलेगा जिसके अंदर? ये ग्रीन सेल्स होती हैं और इनके अंदर आपको क्लोरोप्लास्ट मिलेगा, ऐसे क्लोरोप्लास्ट मिलेगा आपको। लीव्स के अंदर प्रेजेंट होंगी, ग्रीन कलर की होती हैं। नेक्स्ट है इसमें द वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम। अब वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम है लास्ट इसमें थर्ड नंबर पे। तो वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम के अंदर कौन से मिलेंगे? Complex tissue, phloem and the xylem. Xylem और फ्लोएम किसमें मिलेंगे आपको? वेस्कुलर टिश्यू के अंदर। कौन से होते हैं ये? कॉम्प्लेक्स टिश्यू होते हैं। The xylem and phloem together constitute vascular bundles. Xylem और फ्लोएम साथ में जुड़ के क्या बना लेते हैं? वेस्कुलर बंडल बना लेंगे। यानी कंबाइंडली आप इसको जाइलम फ्लोएम जब साथ में होंगे तो इसको आप कंबाइंडली क्या बोलोगे? वेस्कुलर बंडल बोलोगे। In dicot stem cambium is present between phloem and xylem. तो डाइकोट जो स्टेम होता है ना, यहाँ से आप सीधी सी बात समझो, डाइकोट स्टेम और डाइकोट रूट दो दो पोर्शन होते हैं डाइकोट प्लांट के, वहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ प्रेजेंट होती है। और जिन टिश्यूज के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ प्रेजेंट होती है जाइलम और फ्लोएम के अंदर, तो उसमें बेटा जी आपको कैम्बियम है वो बीच में मिलेगा हमेशा। Such vascular bundles because of presence of cambium possess the ability to form secondary xylem and phloem tissues and hence are called open vascular bundle. तो जिन जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम प्रेजेंट होता है वो सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। वो जाइलम और फ्लोएम क्या होते हैं? सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। और ऐसे जाइलम और फ्लोएम को आप क्या बोलोगे? ओपन वैस्कुलर बंडल्स बोलते हैं इनको, open vascular bundles. In the monocot the vascular bundle have no cambium present in them. Dicot के अंदर तो आपको कैम्बियम मिलेगी, इसलिए आप उसको वैस्कुलर बंडल को ओपन वैस्कुलर बंडल बोल दोगे। अब मोनोकोट प्लांट के अंदर क्या होता है कि कैम्बियम होती है वो एब्सेंट होती है। Since they do not form secondary tissues they are refer to as closed. तो जो जाइलम बन, जो जो वैस्कुलर बंडल्स कैम्बियम को नहीं रखते उनको हम क्लोज्ड बोलेंगे, यानी इनके बीच में सेकेंडरी टिश्यूज प्रेजेंट नहीं होते। कैम्बियम किसके लिए बनी होती है? सेकेंडरी ग्रोथ के लिए बनी होती है। When xylem and phloem within a vascular bundle are arranged in alternate manner along the different radii, the arrangement is called radial such in roots. तो रूट्स के अंदर क्या होता है बेटा कि डिफरेंट रेडाई के ऊपर अल्टरनेट मैनर के अंदर मिलेंगे आपको। देखिए डायग्राम से क्लियर होगा आपको। अल्टरनेट मैनर क्या होता है कि जैसे ये तो यहाँ पे हो गया फ्लोएम, अब यहाँ पे हो गया जाइलम, उसके बाद दोबारा फ्लोएम आ गया, इसको जाइलम आ गया, ये दोबारा जाइलम आ गया, ये फ्लोएम आ गया। ऐसे क्या होता है कि जैसे आप यहाँ पे देखो एक दोनों की एक अल्टरनेट पोजीशन है, अल्टरनेट पोजीशन में एक इनकी करेक्ट रेडियस भी होती है। ऐसे देखिए ये तो हो गई यहाँ पे जाइलम की रेडियस, ये हो गई यहाँ पे फ्लोएम की रेडियस, और ये इसको हम क्या बोलेंगे, हम रेडियल टाइप के वैस्कुलर बंडल बोलेंगे। किसमें प्रेजेंट होता है बेटा? ये होता है रूट्स में मोस्टली। रूट्स कौन सी ले लो आप, रूट्स में प्रेजेंट होंगी रेडियल अरेंजमेंट। और यहाँ पे जो आप डायग्राम देख रहे हो, ये जो डायग्राम है ये किसका है? मोनोकोट प्लांट्स के, मोनोकोट वैस्कुलर बंडल है ये। इसके अंदर यहाँ पे कैम्बियम है वो नहीं प्रेजेंट होती, cambium is absent, cambium absent, so they called close vascular bundle, so they called close vascular bundle. अब इसके बाद में नेक्स्ट डायग्राम आपके सामने दिख रहा है, ये है डाइकोट स्टेम का, डाइकोट स्टेम का है और डाइकोट स्टेम में जाइलम है, ये अंदर है, फ्लोएम बाहर है, और बीच में जो ये पोर्शन आप यहाँ पे देख रहे हो ये वाला है कैम्बियम। कैम्बियम प्रेजेंट है इसलिए इनको हम क्या बोलेंगे, ओपन टाइप के वैस्कुलर बंडल, ओपन टाइप के वैस्कुलर बंडल बोलते हैं। डाइकोट स्टेम के अंदर प्रेजेंट होंगे ये। In conjoint type of vascular bundle, the xylem and phloem are jointly situated along the same radius of vascular bundle. Such vascular bundles are common in stem and leaves. अब ये आप ये देखिए, ये वाली सिचुएशन क्या होती है कि जैसे ये एक टीएस है, कोई भी आप स्टेम का और लीव का ले लो, रूट के अंदर तो रेडियली अरेंज्ड मिल ही गई आपको अल्टरनेट पोजीशन के अंदर। अब इसमें कंडीशन में क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऐसे मिलेंगे, ऐसे जैसे ये है डाइकोट स्टेम का। अब इसके अंदर बेटा क्या है कि ये कंडीशन है, यहाँ पे ऐसे अरेंज्ड होंगी कंजॉइंट टाइप के, साथ में एक दूसरे से ये अटैच ना, ऐसे अटैच होंगी। यहाँ पे फ्लोएम मिलेगा आपको बाहर ऐसे, और यहाँ पे अंदर आपको जाइलम मिलेगा। और कंजॉइंट बोलेंगे आपस में जुड़े हुए हैं। अल्टरनेट किसमें थे, रूट्स के अंदर। अब स्टेम और लीव्स में ये आपस में कनेक्टेड होते हैं, और कनेक्टेड होने की वजह से इनको हम क्या बोलते हैं, कंजॉइंट। अब आप यहीं से देख लो, डाइकोट जो रूट होती है, सॉरी डाइकोट जो स्टेम होता है उसके अंदर कौन से मिलेंगे आपको, कंजॉइंट और ओपन वेस्कुलर बंडल और कंजॉइंट और क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल किसमें मिलेंगे आपको? मोनोकोट स्टेम के अंदर। अब इसमें देखिए आप आगे दे रखा है the conjoint vascular bundle usually have the phloem located only on the outer side of xylem. यानी आउटर साइड जो होती है ना जाइलम, आपको जाइलम के बाहर मिलेगा फ्लोएम, कंजॉइंट टाइप में जाइलम के बाहर फ्लोएम मिलेगा आपको, फ्लोएम बाहर मिलेगा और जाइलम है वो अंदर मिलेगा कंजॉइंट टाइप में। ये दोनों कंजॉइंट टाइप के ही डायग्राम आपको दिए हैं। अब नेक्स्ट आपके सामने है six point two anatomy of dicot and monocot plants. Anatomy दी हुई है डाइकोट और मोनोकोट प्लांट्स की। तो इसके अंदर हम सबसे पहले पढ़ते हैं डाइकोट रूट के बारे में। सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे? डाइकोट रूट के बारे में। तो डाइकोट रूट की जो आउटर मोस्ट लेयर है ना, एपिडर्मिस जिसको बोलते हैं, उसको हम रूट के अंदर किस, ये एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस होती है। और एपिडर्मिस को क्या बोलते हैं रूट के अंदर? Epiblema. Many of the cells of epiblema protrude in the form of unicellular root hair. अब आपको रूट हेयर में कन्वर्ट हो जाएंगी, एपिब्लेमा की बहुत सारी सेल्स हैं। The cortex consist of several layers of thin walled parenchymatous cells. तो सबसे पहले ही पढ़ लिया था हमने, ग्राउंड टिश्यू जब पढ़ा था हमने, तो कोर्टेक्स जो बना होता है वो किसका बना होता है? पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना होता है। विद इंटरसेलुलर स्पेसेज, इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेज प्रेजेंट होंगी। तो यहाँ पे आप देख लिए, देख लीजिए, ये डाइकोट जो रूट है बेटा जी, उसका डायग्राम आपको दिया हुआ है। डाइकोट रूट का डायग्राम आपको क्लियरली यहाँ पे दिया है। तो देखिए ये तो है एपिब्लेमा, एपिडर्मिस जो होगी उसको हम क्या बोलेंगे? एपिब्लेमा बोलेंगे। और ये हो गए रूट हेयर में चेंजेस हो गए इसको, ये हो गया रूट हेयर में चेंजेस। अब इसके बाद में कोर्टेक्स की जो सेल्स होती है ना, ये थिन वाल्ड पेरेनकाइमेटस सेल्स होती हैं, पेरेनकाइमेटस सेल होंगी। और इंटरसेलुलर स्पेसेज आपको यहाँ पे मिलेंगे इनके बीच में। The inner most layer of the cortex is called endodermis. अब जो इनर मोस्ट लेयर होती है ना, यहाँ पे देखिए ये वाली जो आपको क्लियरली डायग्राम में नजर आ रही है, ये क्या है? एंडोडर्मिस है, एंडोडर्मिस है। और एंडोडर्मिस है, इसके अंदर क्या होगा? Single layered barrel shaped cells की होंगी। ये जो ढोलकाकार सेल्स होती है ना, ढोलकाकार कोशिकाएं, बैरल शेप्ड सेल्स होती हैं, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर होती है, सिंगल लेयर्ड होती है ये, विदाउट एनी इंटरसेलुलर स्पेसेस। तो यहाँ पे भी देखिए आपको इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट नहीं है, एपिडर्मिस के अंदर भी आपको इंटरनल अब मिलेंगी, कोर्टेक्स के अंदर मिलेगी आपको इंटरनल जो स्पेस है वो। अब आपको इसमें एंडोडर्मिस के अंदर भी नो इंटरनल स्पेसेस मिलेंगे आपको।
The tangential as well as radial walls of the endodermal cells have a deposition of water impermeable waxy material suberin in the form of Casparian strip. तो देखिए इसमें एंडोडर्मिस का एक क्लियरली डाइकोट जो रूट होती है ना उनके अंदर मैं बता रही हूँ आपको, ये जैसे सेल्स हैं एंडोडर्मिस की सेल्स हैं यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, जो आउटर पार आउटर मोस्ट जो लेयर है और जो ये रेडियल, ये तो हो गई रेडियल और ये जो टेनेजिटिल ये यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, सुबेरिन पाया जाएगा, water impermeable waxy material suberin present होगा। यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है ना, ये वाला पोर्शन, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, सुबेरिन प्रेजेंट मिलेगा आपको। और ये वाटर इम्परमिएबल होता है, वाटर लॉस नहीं होता। जब रूट्स के अंदर पानी का कंडक्शन होता है ना, तो वाटर लॉस को रोकने के लिए ये सुबेरिन का इसके अंदर डिपोजिशन मिलेगा आपको। अब next to endodermis lies a few layers of thick walled parenchymatous cells refer to as pericycle. अब यहाँ पे देखिए टू से लेके थ्री लेयर तक मिलेगा आपको। ये यहाँ पे जो पोर्शन है इनके नीचे वाला, ये वाला पोर्शन, ये किसका बना होता है, ये पेरिसाइकल होता है बेटा, पेरिसाइकल। और इन्हीं अब सबसे इम्पोर्टेंट जो लाइन है एनसीईआरटी की, वो सब हम हर लाइन इम्पोर्टेंट है एनसीईआरटी की बच्चों, हर लाइन इम्पोर्टेंट है। आपने री नीट का भी आप है ना एग्जाम पेपर उठा के देखना जो अभी हुआ है ट्वेंटी थर्ड जून को, तो उसके अंदर आपको मैं एक पेपर सॉल्व करवाऊंगी, दो तीन दिन का टाइम लगने वाला है मेरे को उसमें, तो विद एनसीईआरटी लाइंस के प्रूफ के साथ मैं आपको वो पेपर सोल्व करवाऊंगी। तो हर लाइन इंपॉर्टेंट है, बट जो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइंस हैं वो आपको याद रखनी है। तो इसमें दिया हुआ है initiation of lateral roots, initiation of lateral roots and vascular cambium during the secondary growth takes place in these cells. तो पेरिसाइकल की जो सेल्स होती है ना, वहाँ से ही लेटरल रूट्स का अराइजमेंट होता है और वहीं से वैस्कुलर कैम्बियम जो होती है सेकेंडरी ग्रोथ के टाइम पे वो बनती हैं। तो ये जो सेल्स होती है ना पेरिसाइकल की, यहीं से तो आपको लेटरल रूट्स का इनिशिएशन मिलेगा और यहीं से आपको सेकेंडरी ग्रोथ का इनिशिएशन मिलेगा आपको पेरिसाइकल की सेल्स से। The pith is small और इनकॉन्स्पियस, इनकॉन्स्पियस यानी आप उसको देख नहीं पाओगे, बहुत छोटी पिथ पाई जाएगी इसके अंदर, यानी इसके अंदर डिपोजिशन सेल्स का इतना टाइटली हो जाता है कि इसके अंदर पिथ प्रेजेंट तो होगी बट वो हमें दिखाई नहीं देगी। The parenchymatous cells which lie between the xylem and the phloem are called conjunctive tissue. तो जाइलम और फ्लोएम के बीच में जो भी पैरेन्काइमेटस सेल्स प्रेजेंट होती हैं वो क्या होती हैं, कंजक्टिव टिश्यू होता है।
There are usually two or four xylem and phloem patches. तो देखिए इसमें आपको क्लियरली नजर आ रहे हैं ना, यहाँ पे ये फोर जाइलम और फ्लोएम के पैचेज होंगे। यहाँ पे आपको मिलेगा फ्लोएम मिलेगा, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन। डाइकोट रूट में हमने पढ़ा था ना रेडियली अरेंज्ड होते हैं, यानी ये तो अलग से अरेंज हो गई और ये अलग से अरेंज हो गई, ऐसे रेडियली अरेंजमेंट मिलेगा आपको। कंजक्टिव टिश्यू मिलेगा इनके बीच में जो प्रेजेंट है वो, और फोर जाइलम पैचेज मिलेंगे। Later a cambium ring develops between the xylem and phloem. तो इसके कंजक्टिव टिश्यू है ना, ये क्यों प्रेजेंट होता है, तो जाइलम और फ्लोएम में जब प्राइमरी पेरेन्काइमेटस सेल्स होंगी ना, तब तो आपको वहाँ पे कैम्बियम प्रेजेंट नहीं होगा, बट जैसे जैसे ये मैच्योर हो जाएगी तो आपको जाइलम और फ्लोएम का डिपोजिशन है उसके बीच में कैम्बियम का डिपोजिशन देखने को मिलेगा। Are tissues on the inner side of the endodermis such as pericycle, vascular bundle and pith constitute the stele. तो जाइलम और phloem, sorry pericycle, vascular bundle, pericycle, vascular bundle और पिथ, इन तीनों को कंबाइंडली क्या बोलोगे आप, स्टील बोलोगे। यानी एंडोडर्मिस है वो इसमें नहीं मिलेगी आपको, ऑप्शन में आएगा तो एंडोडर्मिस को आप रिप्लेस कर दोगे, ओनली पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल और पिथ, ये तीनों मिलके क्या बनाएँगे, कंबाइंडली स्टील बनाएँगे। और स्टील किसका पार्ट होता है, ये सेकेंडरी ग्रोथ का पार्ट होता है, यानी प्लांट के अंदर जो सेकेंडरी ग्रोथ मिलेगी वो आपको इसी स्ट्रक्चर के अंदर मिलेगी आपको, पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल और पिथ के अंदर। अब इसके बाद हम बात करते हैं मोनोकोट रूट के बारे में। तो मोनोकोट रूट के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, the anatomy of the monocot root is similar to the dicot root in many respect. तो देखिए यहाँ पे आपको नजर आ रहा है रूट हेयर्स हैं, एपिडर्मिस है सिंगल लेयर्ड, अब इसके बाद में कॉर्टेक्स है, और कॉर्टेक्स के अंदर देखिए इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं जो हमने डाइकोट रूट के अंदर भी पढ़े थे। अब इसके बाद में हम it has epidermis, cortex, endodermis, pericycle, vascular bundle and pith. As compare to the dicot root which have fewer xylem bundle, there are usually more than six polyarch xylem bundle in the monocot root. तो उसके अंदर तो हमने देखा था डाइकोट जो रूट थी बेटा उसके अंदर तो हमने फोर देखे थे, one two three and four. अब इसके अंदर मोर देन सिक्स मिलेंगे आपको, सिक्स से भी ज़्यादा मिलेंगे, मोर देन सिक्स मिलेंगे आपको। यहाँ पे देखिए ये मोर देन सिक्स है, तो यहाँ पे पॉलीआर्क कंडीशन मिलेगी आपको। एक तो चेंजेस हो गए ये। अब इसके बाद में इसमें उसमें तो पिथ थी स्मॉल, इसके सामने आप देख रहे हो पिथ है लार्ज, इसमें क्या है पिथ लार्ज है और वेल डेवलप्ड है, यानी कॉन्स्पियस है, दिखाई दे रही है आपको, क्लियरली बता रहे हो आप ये कि ये पिथ है यहाँ पे। Monocotyledonous roots do not undergo any secondary growth. अब मोनोकोट रूट्स के अंदर कोई भी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं पाई जाएगी। क्यों नहीं पाई जाएगी?
क्योंकि इसके अंदर देखिए यहाँ पे फ्लोएम और जाइलम के बीच में कैम्बियम है, वो क्या है? अब्सेंट है। फ्लोएम और जाइलम के बीच में यहाँ पे कैम्बियम अब्सेंट है। तो कंजॉइंट रेडियल और क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल किसमें मिलेंगे आपको? मोनोकोट रूट के अंदर मिलेंगे। और डाइकोट रूट के अंदर आपको कौन से मिलेंगे? कंजॉइंट रेडियल और ओपन वैस्कुलर बंडल आपको डाइकोट रूट में मिलेंगे। तो ये तो हो गया बेटा रूट का स्ट्रक्चर। अब हम बात करेंगे डाइकोट स्टेम के बारे में। तो डाइकोट स्टेम में हम पढ़ने जा रहे हैं structure. The transverse section of a typical young dicot stem show that the epidermis is the outermost. सभी में एपिडर्मिस ही होती है outermost layer. Covered with a thin layer of cuticle. आप यहाँ पे देख लिए डाइकोट स्टेम के अंदर भी आपको क्यूटिकल है वो मिलेगा। डाइकोट स्टेम में भी क्यूटिकल प्रेजेंट होता है। It may bear trichome and a few stomata. Trichome भी, ट्राइकोम तो होते ही स्टोम, स्टेम के अंदर प्रेजेंट है, बट स्टोमाटा भी प्रेजेंट होंगे। यानी क्यूटिकल और स्टोमाटा अगर आपको क्वेश्चन में आए कि is there cuticle and stomata are present in the dicot stem, तो आपका आंसर होना चाहिए बच्चों यस, क्लियरली बोलना चाहिए। यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है। The cells arranged in multiple layers between epidermis and pericycle constitute the cortex. तो मल्टीपल लेयर्स में जो एपिडर्मिस और पेरिसाइकल की जो सेल्स होती हैं, सॉरी एपिडर्मिस और पेरिसाइकल के बीच में कोर्टेक्स बनाती हैं। तो हमेशा पेरिसाइकल और एपिडर्मिस के बीच में ही होता है cortex. It consist of three subzones. The outer hypodermis consist a few layer of collenchymatous cell just below the epidermis which provide mechanical strength to the young stem. तो देखिए जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ होती है ना यंग स्टेम के अंदर या लीव्स के अंदर आप देख लो, तो कोलन काइमेटस सेल्स से ही होती है। कोलन काइमेटस क्या होता है? ग्रीन, ग्रीन टिश्यू होता है और अर्ली स्टेज जो होती है प्लांट्स की उसके अंदर प्रेजेंट होगा आपको। तो आप ये देखिए पेरिसाइकल है यहाँ पे पेरिसाइकल, और ये यहाँ पे है आपका एपिडर्मिस। तो इसके अंदर आपको थ्री लेयर्स के अंदर मिलेंगे आपको। तो सबसे पहली लेयर जो होगी हाइपोडर्मिस, वो किसकी होगी? कोलन काइमा की होगी। हाइपोडर्मिस किसकी बनी होगी? कोलन काइमा की। अब इसके बाद में cortical layers below hypodermis consist of rounded thin walled parenchymatous cells with conspicuous intercellular spaces. तो हाइपोडर्मिस के नीचे आपको यहाँ पे इंटरसेलुलर स्पेसेस है, ये वाला रीजन आप देख रहे हो ना, ये पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं, पैरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं। दूसरी लेयर जो होगी वो, और जो थर्ड लेयर होगी बेटा जी वो होगी एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस होगी।
सबसे इनर मोस्ट कॉर्टेक्स की लेयर होगी एंडोडर्मिस, बीच वाली जो होगी वो होगी कॉर्टिकल लेयर, बीच वाली, इस बीच वाली लेयर बनी होगी मोस्टली किसकी, पेरेनकाइमेटस की। और हाइपोडर्मिस है वो किसकी बनी होगी, कोलेनकाइमा की। तो थ्री लेयर में डिवाइड होता है ये डाइकोट जो स्टेम होता है वो। अब इसके बाद हम पढ़ते हैं the cells of endodermis are rich in starch grains and the layer is also refer to the starch sheath. तो एंडोडर्मिस के अंदर इसमें क्या प्रेजेंट होगा, जो एंडोडर्मिस की जो वाल है यहाँ पे हम देख रहे हैं, ये जो एंडोडर्मिस है यहाँ पे आप देख रहे हो ना, जो ये एंडोडर्मिस का पार्ट है, तो एंडोडर्मिस के अंदर क्या होता है कि स्टार्च प्रेजेंट होता है, स्टार्च प्रेजेंट होता है, इसलिए एंडोडर्मिस को क्या बोलते हैं हम, स्टार्च सीथ। यानी स्टार्च सीथ किसके अंदर प्रेजेंट होगी, स्टार्च सीथ किसमें प्रेजेंट होगी बेटा जी, ये एंडोडर्मिस जो होगी ना डाइकोट स्टेम की, डाइकोट स्टेम की एंडोडर्मिस स्टार्च ग्रेन्स से फिल्ड होती है, इसलिए इसको स्टार्च सीथ बोलते हैं। अब इसके बाद में है pericycle, present on the inner side of the endodermis and above the phloem in the form of semilunar patches of sclerenchyma. अब यहाँ पे देख, यहाँ पे देखिए आपको नजर आ रहा है ना, ये जो पार्ट है यहाँ पे, ये क्या है, पेरिसाइकल है। क्या है ये, पेरिसाइकल बोलेंगे हम इसको, पेरिसाइकल। अब ये पेरिसाइकल का क्या, ये जो फ्लोएम प्रेजेंट है ना यहाँ पे देखिए आपके सामने, ये वाला पार्ट जो प्रेजेंट है फ्लोएम, तो फ्लोएम के ऊपर ये क्या होगा, सेमी लूनर पैचेज के रूप में प्रेजेंट होगा, सेमी लूनर पैचेज। ये जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है ना, ये सेमी लूनर पैचेज के रूप में प्रेजेंट होगी हमेशा पेरिसाइकल डाइकोट स्टेम के अंदर। In between the vascular bundles there are a few layers of radially placed parenchymatous cells which constitute medullary rays. तो वैस्कुलर बंडल्स के बीच में क्या होता है कि रेडियली प्लेस्ड होती हैं, रेडियली प्लेस्ड होती हैं कुछ पेरेनकाइमेटस सेल्स, और उनको हम क्या बोलते हैं, मेडुलरी रेज बोलते हैं, डाइकोट स्टेम के अंदर होंगी। और इन मेडुलरी रेज का वर्क क्या होता है कि ये जब कैम्बियम जो बनना शुरू होता है ना, ये मेडुलरी रीजन से ही बनता है। वैस्कुलर बंडल्स के बीच में रेडियली अरेंज्ड होंगी कौन सी सेल्स होंगी, मेडुलरी रेज बनाने वाली सेल्स, पेरेनकाइमेटस सेल्स होंगी। और पेरेनकाइमेटस इसका मतलब क्या होगा, फर्दरली डिवाइड होगा ये tissue. A large number of vascular bundles are arranged in a ring. और वैस्कुलर बंडल क्या होते हैं कि बहुत सारे नंबर में मिलेंगे इसमें। The ring arrangement of vascular bundle is a characteristic of dicot stem, यानी बहुत सारे वैस्कुलर बंडल हैं वो एक रिंग में प्रेजेंट होंगे। और ये रिंग जो अरेंजमेंट होता है ना वैस्कुलर बंडल का, ये मोस्टली किसका कैरेक्टर होता है, डाइकोट स्टेम का। देखिए मैंने इसको यहाँ पे बॉक्स के अंदर बंद किया, तो जिन जिन चीज़ों को मैंने बॉक्स में बंद किया ना वहाँ से क्वेश्चन बनने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। Each vascular bundle is conjoint open and with endarch protoxylem. Endarch protoxylem यानी प्रोटोजाइलम है वो अंदर की तरफ मिलेगा, मेटाजाइलम है प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ मिलेगा, मेटाजाइलम है वो अंदर की तरफ मिलेगा। A large number of rounded parenchymatous cells with large intercellular spaces with occupy the central portion of the stem constitute the pith. तो राउंडेड जो पैरेन्काइमेटस सेल्स होंगी ना लार्ज इंटरसेलुलर स्पेसेस के साथ में, वो सेंट्रली प्रेजेंट होंगी और किसकी बनी होंगी, वो पिथ, वो किसको बनाएँगी, स्टेम का पिथ बनाएँगी। यानी पिथ किसमें प्रेजेंट होगा, मोनोकोट रूट के अंदर और डाइकोट स्टेम के अंदर। अब इसके बाद हम इसमें डायग्राम देख के क्लियरली थोड़ा ओवरव्यू ले लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये ट्राइकोम प्रेजेंट है, यहाँ पे आप देख रहे हो ना एपिडर्मल हेयर यानी ट्राइकोम, ये क्यूटिकल भी प्रेजेंट है इसके अंदर और सिंगल लेयर्ड एपिडर्मिस। अब इसके बाद में कोलन काइमा का बना इसमें हाइपोडर्मिस मिलेगा आपको, हाइपोडर्मिस मिलेगा कोलन काइमा का। उसके नीचे पेरेन्काइमा का बना हुआ आपको कोर्टिकल रीजन मिलेगा, कोर्टेक्स का दूसरा रीजन पे हाइपोडर्मिस के नीचे को जो इंटरसेलुलर स्पेसेस के साथ में मिलेगा वो पैरेन्काइमेटस सेल्स का बना होगा। उसके नीचे मिलेगी आपको एंडोडर्मिस, यानी कोर्टेक्स का जो इनर मोस्ट लेयर है वो क्या होगी, एंडोडर्मिस होगी। एंडोडर्मिस के अंदर क्या प्रेजेंट होती है बेटा, स्टार्च सीथ प्रेजेंट होती है। स्टार्च सीथ एंडोडर्मिस को बोलेंगे डाइकोट स्टेम की। उसके नीचे पेरिसाइकल प्रेजेंट होगा। पेरिसाइकल बच्चों कहाँ पे प्रेजेंट होगा, देखिए आप, ये है पेरिसाइकल का रीजन। पेरिसाइकल कहाँ पे प्रेजेंट होगा, ये यहाँ पे आप देख रहे हो फ्लोएम, फ्लोएम को सेमी लूनर पेज में कवर करेगा फ्लोएम को पेरिसाइकल। और उसके बाद में यहाँ इन दोनों के बीच में प्रेजेंट है कैम्बियम, कैम्बियम वाला रीजन आपको नजर आ रहा है क्लियरली। और उसके बाद में मेटाजाइलम तो आपको मिलेगा बाहर और प्रोटोजाइलम मिलेगा अंदर। सॉरी मैंने पहले बोल दिया था मेटाजाइलम है, मेटाजाइलम बाहर की साइड मिलेगा यानी एंडार्क जाइलम कंडीशन मिलेगी आपको, प्रोटोजाइलम है वो अंदर मिलेगा आपको। और उसके बाद में लार्ज राउंडेड जो पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं आपको यहाँ पे इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस भी प्रेजेंट है देखिए। तो ये होगा पिथ वाला रीजन। तो क्लियरली आप देखिए एपिडर्मिस, उसके बाद में हाइपोडर्मिस कोलन काइमा का बना, इसके नीचे कोर्टिकल रीजन पैरेन्काइमा का बना, लास्ट में इसकी जो इनर मोस्ट लेयर है एंडोडर्मिस उसके अंदर स्टार्च सीथ प्रेजेंट होगी, पेरिसाइकल वो सेमी लूनर पैचेज में मिलेगा, फ्लोएम के ऊपर मिलेगा, दोनों के बीच में कैम्बियम प्रेजेंट होगी, मेटाजाइलम है वो बाहर मिलेगा आपको, प्रोटोजाइलम है वो अंदर मिलेगा और पिथ है वो आपको सबसे अंदर मिलेगी। कौन स्पेस होती है, लार्ज पिथ होती है। अब इसके बाद हम बात करते हैं बेटा मोनोकोट स्टेम की।
अब मोनोकोट स्टेम क्या, monocot stem has a sclerenchymatous hypodermis. अब यहाँ से देखिए एपिडर्मिस तो सेम ही थी उसमें। अब इसके बाद ट्राइकोम वाला पार्ट है वो भी मिल जाएगा। अब इसमें स्क्लेरेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस यानी डाइकोट स्टेम के अंदर कौन सी थी, कोलेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस, इसमें स्क्लेरेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस मिलेगी आपको। ये large number of scattered vascular bundle मिलेंगे आपको, स्केटर्ड वैस्कुलर बंडल मिलेंगे, उसमें रिंग में अरेंजमेंट थे, इसमें स्केटर्ड वैस्कुलर बंडल मिलेंगे। Is surrounded by a sclerenchymatous bundle sheath, और वो स्क्लेरेनकाइमेटस बंडल सीथ सेल्स से कवर्ड होंगे। And a large conspicuous parenchymatous ground tissue, conspicuous parenchymatous ground tissue मिलेगा। Vascular bundles are conjoint and close type के, peripheral vascular bundle are generally smaller than the centrally located one, यानी बाहर की साइड जो वैस्कुलर बंडल प्रेजेंट होंगे वो सेंट्रली जो प्रेजेंट होंगे ना उनसे छोटे होंगे साइज में। The phloem parenchyma is absent and water containing cavities are present within the vascular bundles. तो फ्लोरेन, फ्लोएम पेरेनकाइमा है जो प्रेजेंट एब्सेंट होगा, उसके अंदर फ्लोएम पेरेनकाइमा था वो प्रेजेंट था डाइकोट स्टेम के अंदर, और मोनोकोट स्टेम में फ्लोएम पेरेनकाइमा है वो है एब्सेंट। वाटर कॉन्टेनिंग कैविटीज मिलेंगी आपको वैस्कुलर बंडल्स के बीच में। तो देखिए हम डायग्राम से एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। ये देखिए ये डायग्राम है ना जो आपके सामने, ये क्या है, किसका है, मोनोकोट स्टेम का। तो मोनोकोट स्टेम में सबसे पहले इसमें ट्राइकोम देखिए बेटा एब्सेंट है, यहाँ पे आप कोई ट्राइकोम नहीं मिलेगा। एपिडर्मिस आउटर मोस्ट लेयर, उसके नीचे हाइपोडर्मिस है, किसकी बनी होगी, स्क्लेरेनकाइमा की बनी हाइपोडर्मिस मिलेगी। वैस्कुलर बंडल है आपको स्केटर्ड मिलेंगे, देखिए ये वैस्कुलर बंडल स्केटर्ड यानी बिखरे हुए वैस्कुलर बंडल हैं वो प्रेजेंट हैं। सेंट्रली जो अरेंज्ड होंगे और जो स्क्लेरेनकाइमेटस बंडल सीथ है ना उससे ये राउंडेड होंगे वैस्कुलर बंडल, यानी चार पांच वैस्कुलर बंडल को और साथ में कवर करेगी एक स्क्लेरेनकाइमेटस बंडल सीथ्स का कवरिंग। और फ्लोएम होगा वो इसके अंदर प्रेजेंट है, बट फ्लोएम है ये पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं वो एब्सेंट होती है, फ्लोरेम, फ्लोएम पैरेन्काइमा एब्सेंट होता है। ग्राउंड टिश्यू है ये आपको लार्ज मिलेगा, यहाँ पे देखिए ग्राउंड टिश्यू है, इसके अंदर लार्ज राउंडेड सेल होंगी पैरेन्काइमेटस। इंटरसेलुलर स्पेसेज भी मिलेंगे आपको, वाटर कैविटीज भी प्रेजेंट है यहाँ पे देखिए इनके बीच में वाटर कैविटीज भी मिलेंगी। तो ये तो हो गया बेटा डाइकोट और मोनोकोट स्टेम का स्ट्रक्चर। अब इसके बाद हम बात करते हैं डाइकोट लीफ के बारे में। तो डाइकोट लीफ में the vertical section of a dorsiventral leaf through the lamina shows the three main parts, namely epidermis, mesophyll and vascular system. तो देखिए आपको यहाँ पे ही देख लो, आप जब आपको क्लियरली डायग्राम जो आपको देख लोगे ना तो वहाँ से ही क्लियर हो जाएंगी आपको सारी चीज़ें। तो ये तो है बेटा डाइकोट लीफ। डाइकोट लीफ यानी डोर्सी वेंट्रल लीफ कौन सी होती है, मोस्टली रेटिकुलेट होती हैं, रेटिकुलेट विनेशन पाया जाएगा, रेटिकुलेट। तो यहाँ पे देखिए आप, ये जो बाहर है क्यूटिकल है प्रेजेंट यहाँ पे, ये सिंगल लेयर्ड है एपिडर्मिस, इसके बाद में पैलिसेड मीजोफिल प्रेजेंट है यहाँ पे। ये स्पॉन्जी मीजोफिल प्रेजेंट है। ये बीच में जो इसमें ब्लैक पार्ट में नजर आ रहे हैं ना, ये हैं क्लोरो, क्लोरोफिल, सॉरी क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है इसमें। अब यहाँ पे जो ये सेल्स आपको नजर आ रही हैं ये हैं बंडल सीथ सेल्स, और इसके ऊपर वाला पार्ट में तो प्रेजेंट है जाइलम है। यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट है, ये तो जाइलम हो गया, और अबेक्सियली जो प्रेजेंट है वो हो गया इसमें फ्लोएम प्रेजेंट हो गया। यानी अबेक्सियली जो प्रेजेंट होगा वो तो फ्लोएम होगा और जाइलम है वो अडेक्सियली प्रेजेंट होगा। स्टोमाटा जो प्रेजेंट है बेटा वो, वो अबेक्सियल सरफेस पे प्रेजेंट होंगे, ना कि अडेक्सियल सरफेस पे। अडेक्सियल क्या होती है, ये अबेक्सियल यानी लोअर और ये अपर, अपर एपिडर्मिस, ये लोअर एपिडर्मिस। स्टोमाटा है वो लोअर एपिडर्मिस पे प्रेजेंट होंगे। और स्पॉन्जी जो टिश्यू है, स्पॉन्जी पैलिसेड, वो भी अबेक्सियल साइड में ही प्रेजेंट होगा। अडेक्सियल साइड में कौन सा प्रेजेंट होगा, पैलिसेड टिश्यू प्रेजेंट होगा। तो ये ही इसका कैरेक्टर है मोस्टली। मीजोफिल सेल्स हैं उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट हैं। अब हमने इसमें डाइकोट लीफ है वो कम्प्लीटली इसमें देख ली हमने। There are numbers large spaces and air cavity between these cells, यानी स्पॉन्जी सेल्स के बीच में तो आपको लार्ज स्पेसेज और एयर कैविटीज भी मिलेंगी। मीजोफिल्स के अंदर वो पैरेलली अरेंज्ड होती हैं, उनके बीच में आपको नहीं मिलेंगी। Vascular system includes vascular bundles which can be seen in the veins and midrib. तो वैस्कुलर जो बंडल है ना वो कहाँ पे मिलेंगे आपको, वेन और मिडरिब के अंदर मिलेंगे। The size of the vascular bundle are dependent on the size of the veins. तो वैस्कुलर बंडल का जो साइज है वो किस पे डिपेंड करेगा, वेन्स के साइज के ऊपर डिपेंड करेगा। The veins vary in thickness in the reticulate venation of the dicot leaves. तो वेन्स का जो विनेशन है वो वेरी करेगा किस पे, रेटिकुलेट विनेशन पे डाइकोट लीव्स की। तो रेटिकुलेट विनेशन के अंदर वेनलेट्स हैं, उनकी साइज क्या है, वो कितनी थिक है, वो चीज़ उस पर आपको मिलेगी देखने को। यानी साइज का जो वेरिएशन है वो उसकी थिकनेस पे डिपेंड होगा। The vascular bundles are surrounded by a layer of thick walled bundle sheath cells. Vascular bundle है वो एक लेयर के अंदर सराउंडेड लेयर होगी जिसको हम बोलेंगे bundle sheath cells. Bundle sheath cells के अंदर वैस्कुलर बंडल, बंडल है वो सराउंडेड होंगे। अब आपके सामने क्वेश्चन दिया, look at figure and the find the position of xylem in the vascular bundle. तो जाइलम आपको कहाँ पे मिलेगा, अडेक्सियल ही मिलेगा आपको, अडेक्सियल कंडीशन पे मिलेगा। और फ्लोएम कहाँ पे मिलेगा आपको, अबेक्सियल पे मिलेगा, अबेक्सियल पे मिलेगा आपको। अबेक्सियल यानी लोअर सरफेस, और ये हो गई यहाँ पे अपर सरफेस।
अब इसके बाद हम बच्चा बात करते हैं मोनोकोट लीफ के बारे में। तो मोनोकोट लीफ है, इसमें भी the anatomy of isobilateral leaf is similar to that of the dorsiventral leaf in many ways. It shows the, अभी देखिए इसमें ना क्लियरली आपको यहीं पे पता चल गया कि डाइकोट और मोनोकोट लीफ है ना, उनमें सिमिलरिटीज भी पाई जाएंगी, यानी सिंगल लेयर्ड एपिडर्मिस होगी, क्यूटिकल्स हैं वो प्रेजेंट होंगे। अब इसके बाद में कैरेक्टर्स में डिफरेंसेस जो मिलेंगे ना, वो आइसोबाइलेटरल लीफ यानी मोनोकोट के अंदर वो किसमें होंगे, the stomata are present on both surface, यानी अडेक्सियल पे भी स्टोमाटा मिलेंगे आपको, उसमें अबेक्सियल पे थे ओनली, और अबेक्सियल पे भी मिलेंगे आपको, दोनों बोथ साइड पे स्टोमाटा प्रेजेंट मिलेंगे आपको। अब इसके बाद आएंगी बात इसमें mesophyll is not differentiated into palisade and spongy, यानी मीजोफिल है वो डिफ्रेंशिएट नहीं होगा पैलिसेड और मीजोफिल स्पॉन्जी के अंदर, एक ही टाइप का मीजोफिल टिश्यू इसमें प्रेजेंट होगा। In grasses certain adaxial epidermal cell along the vein modify themselves into large empty colourless cells. जो एपिडर्मिस, जो एपिडर्मल सेल्स होती है ना वेन्स के साथ में, वो अपने को लार्ज एम्प्टी कलरलेस सेल्स में मॉडिफाई कर लेती हैं। उनको क्या हम बोलते हैं, बुलीफॉर्म सेल्स बोलते हैं। और इन बुलीफॉर्म सेल्स का मीन्स क्या होता है कि जब इनके अंदर वाटर होता है ना, बुलीफॉर्म सेल्स क्या करती हैं, ट्रांसपीरेशन का जो प्रोसेस है उसको कंट्रोल करने का काम करती है। यानी जब वाटर है ना वो इक्वल अमाउंट के अंदर आ रहा है ट्रांसपीरेशन के, तब तो ये क्या करती हैं, लीफ सरफेस को एक्सपोज कर देती हैं। यानी टर्जिड हो गया, वाटर अब्जॉर्प्शन है वो ज़्यादा है, तो उसमें क्या करेंगी, वो लीफ सरफेस को एक्सपोज करेंगी, यानी पत्तियां वो खुल जाएंगी। और फ्लेसिड कब हो जाएगी, जब वाटर स्ट्रेस है यानी पानी की कमी है, तो वो बुलीफॉर्म सेल्स हैं वो अपने आप को सिकुड़ लेती हैं और सिकुड़ने के बाद में सरफेस है ना वो मिनिमाइज हो जाता है और वाटर लॉस को कम करने का काम करती हैं। The parallel venation in monocot leaves is reflected in the near similar size of vascular bundle except in main veins as seen in vertical section of the leaves. तो देखिए ये तो होती है, ये ऐसे आपको लीफ नजर आ रही है यहाँ पे, तो इसमें क्या मिलेगा आपको, पैरेलल विनेशन मिलेगा बच्चा, पैरेलल विनेशन मिलेगा। और इसके अंदर वैस्कुलर बंडल का जो साइज है ना वो इस पैरेलल विनेशन के ऊपर, उसमें तो रेटिकुलेट के अंदर वेनलेट्स थी, उस, उस पे साइज पे डिपेंड था, इसमें पैरेलल विनेशन का और इसमें जो मैन वेन है उसका अलग-अलग वैस्कुलर बंडल का साइज होगा। यानी जो पैरेलल्स होते हैं उसके अंदर वैन है उसका थिकनेस कितना है और मिडरिब जो है मैन वेन है उसका कितना थिकनेस है, उसके अकॉर्डिंग वैस्कुलर बंडल का साइज वेरी करेगा। अब हम डायग्राम को देख लेते हैं एक बार। यहाँ पे देखिए आपको क्लियरली नजर आ रहे हैं स्टोमाटा हैं वो दोनों साइड पे प्रेजेंट हैं, ये अडेक्सियल है ये अबेक्सियल है, दोनों सरफेस पे स्टोमाटा प्रेजेंट है। और स्पॉन्जी टिश्यू जो होता है ना, मीजोफिल टिश्यू होता है, वो स्पॉन्जी और मीजोफिल में कन्वर्ट नहीं होता है। फ्लोएम का कंडीशन है ये आपको सेंट्रली मिलेगा और जाइलम का कंडीशन है, जाइलम है वो सेंट्रली मिलेगा आपको, फ्लोएम इसकी कवरिंग बनाएगा बाहर। मीजोफिल टिश्यू में कोई आपको डिफरेंसेस नहीं मिलेंगे, ये क्लियरली इसका डायग्राम है, कुछ भी चेंजेस नहीं है, दो ही चेंजेस मिलेंगे आपको मोस्टली। स्टोमाटा दोनों साइड प्रेजेंट होंगी और मीजोफिल है वो आपको डिफ्रेंशिएट नहीं मिलेगा पैलिसेड और स्पॉन्जी के अंदर, ये मोस्टली इसके अंदर डिफरेंसेस हैं। तो ये थी बच्चों आज के एनाटॉमी ऑफ flowering plants की का वीडियो लेक्चर एनसीईआरटी हाईलाइट्स का। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, जो नए बच्चे चैनल से जुड़े हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।